हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं सैमसंग Galaxy M20, जो अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है और बहुत सारे लोग इसको बहुत पसंद कर रहे हैं। और दूसरी तरफ है हमारे पास रियलमी का U1, जो रियलमी का बहुत ज़्यादा पॉपुलर मोबाइल है। तो अगर आप एक मोबाइल ख़रीदने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। मैं आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं और आपके लिए सबसे बढ़िया कौन सा रहेगा। तो चलिए बिना वक्त गवाए अनबॉक्स कर लेते हैं रियलमी के U1 को और देखते हैं ग्यारह हज़ार रुपये के अंदर इस मोबाइल में आपको क्या-क्या मिलता है। तो जैसे ही आप इसको अनबॉक्स करते हैं, ग्रे कलर के अंदर काफ़ी अच्छी पैकिंग में इसके अंदर आपको एक मिनी बॉक्स मिल जाता है, जिसके अंदर आपको सिम इजेक्टर टूल लगा हुआ मिल जाता है। बाकी इसके अंदर की तरफ आपको रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। इसी के साथ आपको मिल जाता है एक ट्रांसपेरेंट कवर। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के अंदर आपको एक ट्रांसपेरेंट कवर मिल जाता है इस मोबाइल के साथ। बाकी इसी के ठीक नीचे आपको रखा हुआ मिल जाता है मोबाइल। इसका डिटेल लुक अभी देखेंगे, इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको और क्या-क्या मिलता है। तो इसी के बाद आपको रखी हुई मिल जाती है एक डेटा केबल। डेटा केबल की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और इसकी लेंथ भी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। बाकी इस मोबाइल के साथ आपको U S B to micro U S B cable मिलती है। टाइप सी केबल इस मोबाइल के साथ आपको नहीं मिलती है। इसी के बाद आपको रखा हुआ मिल जाता है बॉक्स के अंदर एक चार्जर वाइट कलर के अंदर। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, वाइट कलर के अंदर आपको कुछ इस तरीके से बड़ा सा चार्जर मिल जाता है इस मोबाइल के साथ। स्पेसिफिकेशंस आप पढ़ सकते हैं। आउटपुट आपको मिलता है फाइव what to ampere का। तो एक फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ आपको नहीं मिलता है, ना ही ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। तो ये सब सामान आपको Realme U1 में मिलता है ग्यारह हज़ार के अंदर। अब चलिए अनबॉक्स कर लेते हैं सैमसंग को और देखते हैं सैमसंग में ग्यारह हज़ार में आपको क्या-क्या मिलता है। तो जैसे ही आप इसको अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले आपको रखा हुआ मिल जाता है एक मिनी बॉक्स, जिसके अंदर की तरफ आपको रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। बाकी एक सिंपल सा ट्रांसपेरेंट बैक कवर इस मोबाइल के साथ आपको नहीं मिलता है, वो आपको रियलमी के साथ ही मिलता है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिल जाता है मोबाइल। इसका डिटेल लुक अभी देखेंगे, इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको रखी हुई मिल जाती है एक डेटा केबल वाइट कलर के अंदर। डेटा केबल की क्वालिटी मुझे थोड़ी इसकी ज़्यादा बेटर लग रही है, बाकी इसकी लेंथ भी ठीक ठाक है। एक चीज़ काफ़ी अच्छी ये है, इस मोबाइल के साथ आपको टाइप सी केबल मिल जाती है। ये mobile type C cable support करता है, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। बाकी इसके अलावा आपको रखा हुआ मिल जाता है एक बड़ा सा चार्जर ही बॉक्स के अंदर, तो मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ। काफ़ी बड़ा सा चार्जर आपको मिल जाता है इस मोबाइल के साथ, स्पेसिफिकेशंस आप पढ़ सकते हैं। और एक बहुत बढ़िया बात यह है, इस मोबाइल के साथ आपको फास्ट चार्जर मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। टाइप सी केबल का भी सपोर्ट इस मोबाइल के साथ आपको मिल जाता है। ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करता है और बॉक्स के अंदर ही आपको फास्ट चार्जर मिल जाता है। तो ये सब सामान आपको मिलता है ग्यारह हज़ार के अंदर सैमसंग के अंदर। बाकी इसके अलावा एक सिम इजेक्टर टूल भी मिल जाता है बॉक्स के अंदर आपको कुछ इस तरीके से लगा हुआ। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ मोबाइल के डिज़ाइन के बारे में। तो ये दोनों ही मोबाइल्स मिलते हैं आपको बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी लुक के अंदर। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इनके बैक पैनल पे कैसी लग रही है। बाकी थोड़ी सी ज़्यादा बढ़िया डिज़ाइन आपको मिल जाता है Realme U1 के अंदर सैमसंग से। इसके अलावा दोनों मोबाइल्स में आपको पीछे दो कैमरे मिल जाते हैं, जिसमें Realme U1 में आपको मिलता है एक कैमरा तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा दो मेगापिक्सल का। सैमसंग के अंदर आपको एक कैमरा मिलता है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा मिलता है पाँच मेगापिक्सल का। और इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको कैमरे की परफॉर्मेंस सही मिल जाती है। बाकी मुझे थोड़ी सी ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस लगी सैमसंग के अंदर Realme U1 से। तो डिज़ाइन के मामले में ज़्यादा बढ़िया Realme U1 है और कैमरे के अंदर थोड़ा सा ज़्यादा बेटर आपको सैमसंग मिल जाता है। बाकी दोनों मोबाइल्स के अंदर कैमरे की परफॉर्मेंस मुझे एवरेज लगी प्राइस के हिसाब से। इसके अलावा चलिए कर लेते हैं दोनों ही मोबाइल्स को बूट और मैं आपको दिखा देता हूँ यूज़र इंटरफेस के अंदर कितना फ़र्क आपको मिलता है। डिस्प्ले के बारे में बात करें तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलती है 6.3 इंचेस की डिस्प्ले। तो काफ़ी कमाल के साइज़ में आपको दोनों ही मोबाइल्स के अंदर डिस्प्ले मिल जाती है। लेकिन सैमसंग के अंदर आपको मिलती है टीएफटी डिस्प्ले और आईपीएस डिस्प्ले आपको मिलती है Realme U1 के अंदर। तो ज़्यादा बढ़िया डिस्प्ले आपको Realme U1 के अंदर मिल जाती है। बाकी दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको मिल जाती है एक नॉच वाली डिस्प्ले, जिनमें आपको दी गई है छोटी नॉच। करीब से मैं आपको दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले लग रही है वैसे दोनों मोबाइल्स की। कलर्स के अंदर थोड़ा ज़्यादा बेटर लग रहा है Realme U1 Samsung से। बाकी एजेस और बेजल्स के बारे में बात करी जाए तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको काफ़ी कम एजेस और बेजल्स मिल जाते हैं। लेकिन अगर हम कंपेयर करते हैं तो Realme U1 के अंदर आप देख सकते हैं एजेस और ज़्यादा आपको कम मिल जाते हैं सैमसंग के डिस्प्ले से। तो डिस्प्ले के मामले में वैसे दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी बढ़िया हैं, लेकिन थोड़ा ज़्यादा बेटर आपको मिल जाता है Realme U1 Samsung से। बाकी इन दोनों मोबाइल्स को आप लेफ्ट साइड से देखेंगे तो आपको सिम की ट्रे मिल जाती है और इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीन चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर खूबी है और दो जियो के फोर जी के सिम भी आप एक साथ इन दोनों मोबाइल्स के अंदर चला सकते हैं। इसके अलावा नीचे की तरफ आपको चार्जिंग पॉइंट, माइक, स्पीकर और थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक मिल जाता है। आप देख सकते हैं सैमसंग का मोबाइल आपको चारों तरफ से काफ़ी शाइनी लुक के अंदर मिल जाता है। इसके अलावा इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलती है ग्यारह हज़ार रुपये के अंदर तीन जी बी की रैम और बत्तीस जी बी की internal storage. Realme U1 के अंदर आपको डिस्प्ले पे स्क्रीन गार्ड भी लगा हुआ मिल जाता है, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। ट्रांसपेरेंट कवर भी आपको इस मोबाइल के साथ मिल जाता है और स्क्रीन गार्ड भी डिस्प्ले पे पहले से ही लगा हुआ मिल जाता है। बात करें फ्रंट कैमरे के बारे में तो 25 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा आपको मिलता है Realme U1 के अंदर और 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा आपको मिलता है सैमसंग के अंदर। तो ज़्यादा बढ़िया फ्रंट कैमरा आपको मिलता है Realme U1 के अंदर सैमसंग से। इसके अलावा यूज़र इंटरफेस के बारे में बात करें तो सैमसंग के अंदर आप ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं और स्क्रीन पे ही आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं Realme U1 के अंदर। तो ज़्यादा बढ़िया यूज़र इंटरफेस वैसे सैमसंग के अंदर आपको मिलता है रियलमी से। दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर, फेस अनलॉक का ऑप्शन मिल जाता है। बात करें प्रोसेसर के बारे में तो एक्सिनोस का 7904 प्रोसेसर आपको मिलता है सैमसंग में और Realme U1 के अंदर आपको मिलता है मीडियाटेक का P70 processor. तो ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर इन दोनों मोबाइल्स में आपको Realme U1 के अंदर मिल जाता है। बात करें बैटरी के बारे में तो U1 के अंदर आपको मिलती है पैंतीस सौ एम एच की बैटरी और सैमसंग के अंदर आपको मिलती है पाँच हज़ार एम एच की बैटरी। तो ज़्यादा बढ़िया बैटरी बैकअप आपको मिलता है सैमसंग के अंदर Realme U1 से।
U1 के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है और सैमसंग के अंदर आपको आराम से एक दिन से ज़्यादा ही बैटरी बैकअप मिल जाता है। तो बैटरी के मामले में सैमसंग काफ़ी बढ़िया है Realme U1 से। फास्ट चार्जर भी है इसके अंदर और आपको टाइप सी केबल का भी सपोर्ट मिल जाता है, तो इस वजह से सैमसंग बैटरी के मामले में ज़्यादा बढ़िया है। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। तो देखिए, सबसे पहले तो डिपेंड करता है आपकी मेन ज़रूरत किस चीज़ की है, जिसके साथ आप बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते। अगर आपकी मेन ज़रूरत बैटरी की है तो आप सैमसंग लीजिएगा, इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया बैटरी बैकअप मिलता है, fast charger, type C cable का सपोर्ट, तो इन चीज़ों में सैमसंग बढ़िया है, आप सैमसंग लीजिएगा। इसके बाद अगर आपकी मेन ज़रूरत है प्रोसेसर की, आप एक हैवी यूज़र हैं तो Realme U1 आपके लिए ज़्यादा बढ़िया रहेगा, इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया प्रोसेसर मिल जाता है, आप Realme U1 लीजिएगा। इसके बाद अगर आपकी मेन ज़रूरत है कैमरे की, आप सिर्फ कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना चाहते हैं, कैमरे के साथ बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहते, तो मुझे इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर कैमरे की परफॉर्मेंस एवरेज लगी। जब मैंने पोर्ट्रेट मोड के अंदर फोटोज़ ली इन दोनों मोबाइल्स के कैमरे से, तो वो जो एज डिटेक्शन होता है मुझे इतना खास जो है इन दोनों मोबाइल्स के अंदर नहीं लगा। कहीं कहीं बैकग्राउंड जो है ब्लर नहीं हुआ फोटोज़ के अंदर, तो वो चीज़ थोड़ी सी मुझे इन दोनों मोबाइल्स के कैमरे में डाउन लगी। बाकी इसके अलावा अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल के डिज़ाइन की, तो ज़्यादा बढ़िया डिज़ाइन वैसे Realme U1 का लग रहा है सैमसंग से। अब आप मुझे बताइएगा आपकी मेन ज़रूरत के हिसाब से आपको कौन सा मोबाइल ज़्यादा पसंद आया, ये चीज़ आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे मुझे इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा पर्सनली जो पसंद है वो सैमसंग पसंद है, आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उसके साथ बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। अगर आप इन दोनों में से किसी का भी Comparison देखना चाहते हैं किसी और मोबाइल के साथ, तो वो चीज़ भी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगा उस वीडियो को जल्द से जल्द आपके लिए लेकर आने की। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।